आदर्णिय स्पीकर महोदय, मंच पर विराजमान, सभी वरिष्ट महानुभाव और 140 करोड देश्वासियों के प्रतिनिधी, सभी मानिय सामसत्गाण। आपको और देश्वासियों को गनेश्च चतुर्थी की अनेक अनेक शुक्ताम लाएं। आज नए संसद भवन में हम सब मिल करके नए भविष्च का स्री गनेश करने जा रहे हैं। आज हम यहां विक्षिज भारत का संकल्प दोहराना, फिर एक बार संकल्प बद्ध होना, और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन की तरप्रस्थान कर रहे हैं। सम्मानिय सभाग्रह यह भवन और उसमें भी ए सेंट्रल हॉल एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है। हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे कर्तव्य के लिए प्रेजित भी करता है। आजहादी के पूर्व यह खन एक प्रकार से लाइब्रेरी के रुप में इस्तिमाल होता था। लेकिन बाद में सम्विधान सभागी बैठके यहां शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्वारा ग्रहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया। यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकुमत ने सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है। इसी सेंटरल हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया। हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया। और एतिहासिक अउसरों पर आजहती के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये। जब दोनों सदनों ने मिल करके यहां पर भारत के भागे को घरने के पर विचार किया। सहमती बनाई और निर्ड़े भी किये। 1952 के बाद दुनिया के करीब 41 राष्टा देख्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य समसदों को सम्मोधित किया है। हमारे राष्टपती महोदोयों के द्वारा 86 बार यहां सम्मोधन किया गया है। बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे हैं, जिम्मेवारियों को समाली हैं, अनेक कानूनों, अनेक समसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं। अभी तक लोगसभा और राजसभा ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पास किये हैं। और कभी ज़रूरत पड़ी तो जॉइंट शैसन के माध्यम से भी कानून पारिद करने की दिशा में रणनिती बनानी पड़ी, और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो, बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो, आतंग से लड़ने के लिए कानून हो, ये संयुक्त सत्र में पास किये गए, इसी गरह में पास किये गए, इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याए की जो प्रतिख्षा थी, शाबानों केश के कारण कुछ उल्टी पाटी पर चल गई थी, इसी सदन ने हमारी उस गल्टियों को ठीक किया, और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया, संसदें बीते वर्षों में ट्रांस जेंडर को न्याए देने वाले कानूनों का भी निर्मान की देंगा, इसके बाध्यम से हम ट्रांस जेंडर के प्रती सद्धाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी, शिक्षा, स्वास, बागी जो सुविधाए हैं, एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके, इसकी दिशा में हम आगे बड़े हैं, हम सब ही ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरुनोंतों को देखते हुए, उनके एस्पिरेशन को देखते हुए, ऐसे कानूनों के निर्मान किया, जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं।